प्रेस दी बेर लाइकन निवर मिसन अपडेट फ्रॉम स्टूडेंट गावरी हे गाईस कैसे हो आप सब तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वालें की ऐसे कौन से टॉप 10 M.C.A. Colleges है इंडिया में क्योंकि बहुत से बच्चे पूछ रहे थे कि आप M.C.A. Colleges के ओपर वीडियो बनाओ की कौन-कौन से टॉप प्रेंक में आते हैं तो मैं पूरे इंडिया में कवर करने वाले हूं कि ऐसे कौन से टॉप 10 Colleges है M.C.A. का कोर्स करवाते हैं तो उनके बारे में डिस्कस करने वाली हूं तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में नियू हो तो सब्सक्राइब कर लेना अपने दोस्तों तक भी शेयर करना ताकि उनको भी यह इंफॉर्मेशन टाइम-टू-टाइम मिलती रहे और उनको भी इसके बारे में भी कॉलेज के बारे में पता पड़े कि कैसे कौन कौन से कॉलेजिस हैं जो एक टॉप पोजीशन में आ रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले आता है डिपार्टमेट ऑफ कंप्यूटर साइंस जो की सावित्री भाई फूले पूने यूनिवर्सिटी पूने में है यह तरीके से आ की करवाई जाती है कैंडिडेट को यहां का फी स्ट्रक्चर अब मैं बता हूं तो सम्वेर फिगर जो है बहुत ही रीजनेबल है लगभग 50,000 तक इतना फी स्ट्रक्चर लगभग आ जाता है यहां पर यहां का यह जो डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यू फीस्ट्रक्चर जो है पूरे कोर्स का तीन साल के लगभग आप बोल सकते हो कि अफिप्टीन हंड्रेट तक उसमें लिखा हुआ है यह नहीं बोल सकते हो कि अभी रीजन्क इतना है या नहीं आई सही है या गलत है क्योंकि वहां पे वेब साइट में कुछ समय पहले मैं न तो इतना आ रहाता तो फी स्ट्रक्चर में इतना आप लोग मध्धान देना वो ऑफिशल वेब साइट में आप जाकर देख सकते हो पर्टिकुलर यॉनिवर्सिटी के बारे में बाकी यह चीपिस्ट वे हैं एमसी डिगरी में आइडमीशन लेने के लिए आप लोग एजली मतलब ले सकते हो यहां पर आइडमीशन यह आप बूल सकते हो और बेस्ट इंफ्रस्ट्रक्चर यहां का माना जाता है टीचर्स भी आप बोल सकते हो कि कोडिंग टेक्निक जो है बहुत फाइनस टाइप की बेस्ट इंफर्मिशन शाइंस युनिवर्सिटी ओफ हैद्राबाद जो कि हैदराबाद में लोकेटेड है और बाकी अगर इंस्टिट्यूट की बात करों तो उससे यह अलग अगर बोलनों तो यह आप बोल सकते हो कि फैसिलिटीज बहुत सारी आप बोल सकते हो कि है फैसिलिटी बहुत अच्छा है ठलस भी करते हैं कांच्टेजस तकी लेटिज टेखनोलोजी की बारे में अप लोगों सिख रहे अपने अपने स्टूडेंट वहां की साइक इck THE T तेकनोलोजी के बारे में सिखाए और फैसिलिटी के हलावा यहां की जो फी स्ट्रक्चर है वो भी जस्टिफाइड आप बोल सकते हो रिजनेबल है लगब तीन लाग तक आ जाता है को पूरे कोर्स का फीस तो वो भी एक अच्छी बात है आप बोल सकते हो फोर्थ नमबर में इतना ध्यान मत देना क्योंकि रीसेंट के अभी की नहीं बतारी हूं कुछ समय हो गया है तब की बतारी हो इस साल कितनी आ रहे है यह इतना नहीं पता है तो आप ओफिशिल एपसाइड में भी जाके एजली देख सकते हो कि अभी कितनी फीस आ गया है मतलग क्या उसमें रि पुझ अभी टॉक्ट्रल डिग्री के वहां के फेकल्टी जह और भी जो बुझ अपस्टॉरल डिग्रे सर्च कर रहे है वैसे यह बहुत अच्छी बाते कि फेकल्टी बहुत अच्छा यहां का फिफ्फ नमर में आता है बिल्डा इंस्ट्यूट ऑफ तेक्नोलोजी में इ लगभग आप बोल सकते हो कि फिगर जो है फाइफ लग तक आ जाता है यहां का और एडमिशन भी थोड़ा यहां का इस ट्रेक टाइप का है और थोड़ा बच्चा जो स्ट्रॉंग है मैथामेटिक्स में आप लोग ऐसा बोल सकते है या फिर अलग अलग अनलेटिकल स्केल्स सूरतकाल करनाटिका में ही लोकेटेड है बिगेस स्ट्रेंथ है यहां की देपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस एन अप्लिकेशन में और अलुमिनाय भी बहुत इस्टिंग्विश्ट टाइप के है उनकी भी लाइन बहुत ही दिस्टिंग्विशन है तो बहुत है नेशनल इंस्टिट्यूट ऑफ टेक्नलोजी रोड खेला जो कि आप बोल सकते हो कि यह लोग से रोड लर्निंग में ही ध्यान नहीं देते हैं बलकि लोग ट्रें करते हैं अपने स्टूरेंट को जादा जादा यहां पे भी मतलब प्रेक्टिकल एक्सपोजर जादा होत के सब्जेक में अलावा भी एट नमबर में आता है मोतिलाल नेरू नेशनल इंस्टिट्यूट ऑफ टेक्नोलोजी एहमदाबाद जो कि आप बोल सकते हो कि वन आफ दा मोस्ट प्रॉमिसिंग इंस्टिट्यूट है जो कि M.C.A. कोर्स ओफा कर रहा है और यहां पे M.C.A. क यहां पे अमिशन लिया जाता है और यहां की फी स्ट्रक्चर लगभग 2 लेग तक आप बोल सकते हो बुझो कि एक प्रेटी मॉडिस टाइप का फी स्ट्रक्चर है रीसनेबल है उसके साब कर आपके प्लेस्मेंट भी एवरेज यहां का 4-5 लेग तक प्लेस्मेंट आता है हाइस भी 14-15 लेग तक जा चुका है तो उसके साब से फी स्ट्रक्चर बहुत ही मॉडिस्ट है रिटर्न मिलता है आपके इन्वेस्टमेंट में यह सब सेलरी देखेगी सेलरी तनी अच्छी मिलती है मतलब एवरे सेलरी अच्छी रहती सैटिस्वाइट रहती स्टूडिन क नाइन नमर में आता है क्राइस्ट युनिवर्सिटी बैंगलॉर यह भी बैस प्राइवेट इंस्टिटूट बाना जाता है जो की M.C.A. कोर्स देता है और इसमें भी इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा माना जाता है इसकी भी जो फीस है पुरे इंटायर कोर्स की व भी जुक्यों पुल सकते हो कि यहां का टेक वेटीज थी स्ट्रक्चर लगबग 1.67 तु 2.00 अधर यहां का फीस्ट्रक्चर आ जाता है और यह इनका जो करिकुलम ही डिसाइड कर आया जाता है हर साल आंका करिकुलम जो कि लेटेस्ट टेकनलोची अप्लिकेशन को धान में आप लोग ले सकते हो और बहुत से बच्चे यहां से बहुत से स्टूरिंट यहां से ग्रेजुएट करके गया हैं जो कि अब एक तरीके से वेल वर्स्ट हो चुके हैं अच्छे चे कंपनीज में जॉब ले रहे हैं बहुत च्योंकि उन लोगों ने यह सब सीखा है क्योंकि करिकुलम में बता है कि लेटेस्ट टेकनोलोजी के उपर और वो इनकी अप्लिकेशन के उपर बेस्ट रहता है से लेबस उसके अकौर्डिंग ही साइट किया जाता है तो यह बहुत अच्छी बात है तो यह मैंने आपको छोटे मैंने में आपको बता दिया कि कौन-कौन से आपको बता है तो लोग आप तो बाकी मैंने खासियत आपको बता है तो बाकी मैंने खासियत आपको बता है अधी इन सब कौलेज के बारे में तो आई थिंक आपको बत लगा होगा यह वीडियो एंड इस्टे ट्यूने तस गाइस